Hey guys, welcome back to our channel Nainisha and mommy. So क्या आप लोगों ने कभी मुंगरी की रोटी खाई है? सो, ये है हमारे uttarakhand की एक बहुत ही अच्छी डेलिकेसी जिसकी रेसिपी आज मैं आप सब लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। ये मुंगरी यानी कि मक्का या कई लोग इसको मकई भी कहते हैं, उससे बनी है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले ले लिए हैं मुंगरी यानी कि कॉर्न या फिर मक्का, उसको मैंने छील लिया है। वैसे ये sweet corn है, अगर आपको भुट्टा जिसको बोलते हैं वो मिले तो ज़्यादा अच्छा है, यहाँ पे आजकल आ नहीं रहा है तो मैंने sweet corn से ही बनाया है। तो यहाँ पे मैंने sweet corn सारे छील लिए हैं और उनको ले लिया है मैंने एक मिक्सी के जार में। हमें इन्हें पीसना है। अगर आपके कॉर्न्स ज़्यादा हार्ड हैं तो आप उन्हें चार से पाँच घंटे के लिए भिगा भी सकते हैं, नहीं तो sweet corn बहुत सॉफ्ट होते हैं, वो पिस जाते हैं। तो इसमें मैंने डाली है लहसुन की कुछ कलियाँ, साथ में मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च। आप हरी मिर्च अपने हिसाब से डाल सकते हैं क्योंकि Nainisha भी ये खाएगी तो इसलिए मैंने दो ही डाली हैं, आप ज़्यादा या बिल्कुल भी नहीं डाल सकते हैं। सो, इसमें बहुत थोड़ा सा हमें पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हमें बैटर पतला नहीं चाहिए। सो, अब हम इसको कर देंगे मिक्सी में अच्छे से ढक्कन लगा के ग्राइंड। तो मैं मिलती हूँ आपको ग्राइंड करके। सो, ये मैंने कर लिया है मिक्सी में इसको ग्राइंड अच्छे से। ये थोड़ा दरदरा ही रहेगा, बारीक नहीं पीसना है इसको। थोड़ा सा इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, ऐसा थोड़ा दरदरा सा रखना है। और अब हम इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। बॉल में निकालने के बाद हम इसमें मिक्स करेंगे बेसन। बेसन इसमें बाइंडिंग का काम करेगा, जो कि इसको टूटने से बचाएगा, क्योंकि कॉर्न बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो अगर आप उसको जस्ट कॉर्न की ही बनाना चाहेंगे तो वो नहीं बन पाएंगी, क्योंकि उसमें बाइंडिंग के लिए आपको कुछ चाहिए होता है। सो बेसन एक बहुत हेल्दी ऑप्शन है। यहाँ पर मैंने दो भुट्टे लिए थे और उसमें मैं डाल रही हूँ चार टेबलस्पून बेसन। अगर आपको लगता है कि आपका बैटर पतला हो रहा है तो आप उसमें एक या दो बेसन की स्पून एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने फोर टेबलस्पून बेसन डाला है, जिनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी का अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा मोटा हो रहा है तो थोड़ा सा आप इसमें पानी डाल सकते हैं, और लगे कि बहुत ज़्यादा पतला हो रहा है तो आप बेसन उसमें अपना थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे बैटर थोड़ा सा मोटा हो गया था तो मैंने उसमें डाला है थोड़ा सा पानी, और उसको फिर पानी डाल के अच्छे से आपने मिक्स करना है। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि ये मैंने ज़्यादा पतली भी नहीं करी है, ये बिल्कुल अच्छी है, थिक है, जो हमारी पैन में फैलने के लिए भी अच्छी रहेगी। तो यहाँ पे बैटर को अच्छे से मिक्स करके मैं अब इसमें मिलाऊंगी अपने मसाले। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग भी मिला सकते हैं, जो आप रेगुलर यूज़ में खाते हैं वही मसाले इसमें मिलेंगे। तो यहाँ पे बैटर को मिक्स करने के बाद अब आती है बारी मसालों की। तो सबसे पहले मसालों में मैं डालूँगी नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, आपको जैसा खाते हैं कम या ज़्यादा।
साथ में मैं डालूँगी थोड़ी सी लाल मिर्च क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली है, और बहुत थोड़ा सा धनिया और साथ में थोड़ी सी हल्दी। इन सारे मसालों को मिला के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये सारे मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। आप बैटर अपने आप देख सकते हैं कि ये कितना थिक हमें रखना है। और ये आप बिल्कुल कम्प्लीटली ऑप्शनल है, वैसे अगर आप डालते हैं तो इसका टेस्ट और अच्छा बन जाता है। तो इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया। अगर आप लोग नहीं खाते हैं तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। तो अब हमारा बैटर अच्छे से रेडी हो गया है। अब बनाते हैं अपनी मुंगरी की रोटी या मुंगरी के चीले। सो यहाँ पर गैस ऑन करेंगे, उसमें रखेंगे फ्राई पैन। आप कोई भी नॉन स्टिक तवा या नॉन स्टिक फ्राई पैन रख सकते हैं। विदाउट नॉन स्टिक मैं इसलिए आपको रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि ये थोड़ा सा चिपक जाता है। तो नॉन स्टिक हो तो ज़्यादा बेटर है। सो उसको हम कर लेंगे अच्छे से ग्रीस। साथ में उसमें थोड़ा सा डालेंगे जखिया। अगर आप लोगों ने कभी गुजराती डिश हांडवो के बारे में सुना होगा तो उसमें भी आपने देखा होगा कि थोड़े से राई के दाने डालते हैं, वैसे ही इसमें थोड़ा सा जखिया डालते हैं जो कि uttarakhand का ही एक मसाला है। अब इसमें डाल देंगे हम अपना बैटर और उसको इवनली हल्के हाथों से फैलाएंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है उसको, क्योंकि अगर आप पतला करेंगे तो ये पलटते टाइम टूट जाएंगे। थोड़ा सा किनारों से थोड़ा सा मोटा रखना है और इनको अच्छे तरीके से फैला के अब उसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और साइड में भी उसके डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। गैस आपको मीडियम हाई पे रखनी है, ज़्यादा हाई रखेंगे तो जल भी सकते हैं। तो इसको थोड़ी देर आप ऐसे ही रहने दें, अगर आप ढकना चाहते हैं तो ढक भी सकते हैं। तो यहाँ पे ये नीचे से मेरे चीला जो है वो पक चुका है। अब हम इसको बिल्कुल लाइट हैंड से पलटेंगे। सो भगवान का नाम लेके मैंने पलट दिया और ये देखिए कितना अच्छा ये बना है, इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। दूसरी साइड से भी इसको ऐसे ही पकाएंगे। तो जब तक ये पक रहा है तब तक मैं बनाती हूँ हरी चटनी। यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा पुदीना, धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च। लहसुन मैं इसलिए नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने मक्की पीसते हुए लहसुन डाला हुआ था। साथ में वन टेबलस्पून दही मैं डाल रही हूँ। दही आप ना भी डालें, ऑप्शनल है, उसकी जगह आप टमाटर भी डाल सकते हैं। तो साथ में थोड़ा सा डालेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। इन सबको डालने के बाद थोड़ा सा डालेंगे पानी और बहुत थोड़ा सा डालना है क्योंकि दही भी ऑलरेडी उसमें डली है, और ढक्कन लगा के हम इसको पीस लेंगे। तो यहाँ पे चटनी हो गई है हमारी रेडी और हमारी मुंगरी की रोटी भी दूसरी साइड से अच्छे से पक चुकी है। सो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए दूसरी साइड से भी कितनी अच्छी ये पकी है। ओके, सो यहाँ पे कैमरा क्वालिटी थोड़ी लो हो जाएगी क्योंकि मेरे कैमरा की बैटरी थोड़ी डाउन हो गई थी। सो यहाँ पे मैं फ़ोन से वीडियो शूट कर रही हूँ अब। सो ये बन चुकी है हमारी मुंगरी की रोटी। इसको आप केचप के साथ भी खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है केचप के साथ भी, और हरी चटनी के साथ तो अच्छी लगती ही है।
सो आप लोग इसे ज़रूर बनाइएगा, ये एक बहुत हेल्दी डिश है। ख़ासकर कि जब अगस्त के टाइम पे भुट्टे आते हैं, ये उस टाइम पे ज़्यादा बनाई जाती है रेनी सीज़न में। तो अभी आप sweet corn से भी बना सकते हैं और आप इसे बना के ज़रूर मुझे बताइएगा कि ये डिश आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। Bye guys, thank you for watching my video.